नमस्कार दोस्तों, Bijali Ki Dukan यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों अभी सर्दियों का सीजन शुरू होने वाला है और सर्दियों के अंदर हम ठंडे पानी से नहीं नहा पाते हैं, इसलिए हमें गर्म पानी की ज़रूरत होती है। तो यदि आप गर्म पानी करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कोई ना कोई इलेक्ट्रिक गीज़र परचेज करने की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अमेरिकन माइक्रोनिक कंपनी का एक स्टोरेज वाला इलेक्ट्रिक गीज़र लेकर आए हैं। वैसे तो दोस्तों आपको बता देता हूं, जब भी आप मार्केट के अंदर जाते हैं तो आपको अनेक प्रकार के गीज़र मिल जाते हैं जो कि कम से कम रेट में, परंतु क्या होता है कि उनकी जो रोड होती है वे अच्छी, अच्छी क्वालिटी की नहीं होती है, उनका जो टैंक होता है एक साल दो साल में गल जाता है। इस तरह की अनेक प्रॉब्लम गीज़रों के अंदर आती है। तो इसलिए आपको ऐसे कोई भी नॉर्मल कंपनी का गीज़र नहीं परचेज करना है। तो आज की इस वीडियो में हम अमेरिकन माइक्रोनिक कंपनी का बहुत ही अच्छी क्वालिटी का गीज़र लेकर आए हैं जो कि इसके अंदर नए नए फीचर्स भी आपको मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम आपको इसे अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके जो नए नए फीचर्स हैं सभी आपको फीचर्स बताने वाले हैं। और साथ में ही हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप इस गीजर को ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो आप लिंक पे ओके करके ऑनलाइन परचेज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने Bijali Ki Dukan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर जरूर कर ले। तो चलो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको सबसे पहले इसे अनबॉक्सिंग करके दिखा देते हैं।
सबसे पहले आप देखेंगे कि ये जो गीजर है इसके ऊपर रस्सी लगी होती है जो कि कंपनी के द्वारा लगाई जाती है। तो सबसे पहले आपको रस्सी को हटा देना है और रस्सी को हटाने के बाद में जो आपको फ्रंट जो आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है इस बॉक्स को आपको ऊपर की तरफ उठाना है। जैसे ही आप इस बॉक्स को ऊपर की तरफ उठाएंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह से यह जो नीचे गीजर आपको दिखाई देगा नीचे की तरफ रह जाएगा। तो दोस्तों इस तरह आपको सावधानीपूर्वक इस गीजर का जो ऊपर का कवर है उसको हटा देना है। कंपनी के द्वारा इसकी जो पैकिंग बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से की हुई है। और दोस्तों आप देख सकते हैं थर्माकोल बीच में भी लगाया है, ऊपर और नीचे दोनों तीनों साइड लगाया हुआ है ताकि इसके अंदर दबाव से कोई भी दिक्कत ना आए। अब इसके ऊपर जो पॉलिथीन है उसको भी हटा देते हैं और लुक वाइज आपको यह जो गीजर दिखा देते हैं। तो दोस्तों हमने इसको बॉक्स से बाहर निकाल लिया है, लुक वाइज आप देख सकते हैं। इस गीजर के साथ कौन-कौन से आइटम आते हैं वह भी आपको इस वीडियो में सबसे पहले दिखा देते हैं। एक ये इसका वारंटी कार्ड आता है और मैनुअल बुक होती है, किस तरह से हम इसे इंस्टॉल करेंगे यह सब कुछ बताया हुआ है। एक स्पेशल हम वीडियो बनाएंगे उसमें हम इसे इंस्टॉल करके भी आपको दिखाएंगे। दो इसके फास्टनर आते हैं, दीवार के अंदर फास्टनर लगाए जाते हैं और उसके बाद में इस गीजर को लगाया जाता है। एक इसके साथ में सेफ्टी वाल आती है, जहाँ से पानी इन होता है वहाँ पर इस वाल को लगाया जाता है। तो दोस्तों इसकी कुछ खास बात वह मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। अब आप इस गीजर का लुक देख सकते हैं। वैसे हमने ये स्टैंडिंग सीधा रखा हुआ है, परंतु जब हम इसे यूज करेंगे या लगाएंगे इंस्टॉल करेंगे तो हॉरिजॉन्टल टाइप का ये गीजर रहेगा। ऊपर की साइड यानी कि राइट साइड का इसका जो लुक रहेगा इस तरह का आपको दिखाई देगा। लेफ्ट और राइट साइड इसके एकदम सेम है। और यहाँ पर एक टेम्परेचर सेटिंग के लिए एक रेगुलेटर दिया हुआ है, जितना पानी हमें गर्म जरूरत होता है उसके हिसाब से हम इसे आसानी से सेट कर सकते हैं। इससे बिजली की सेविंग भी बहुत ज़्यादा रहती है। उससे नीचे कंपनी का नाम लिखा हुआ है, उससे नीचे आप देखें कितना गर्म पानी इसके अंदर है। टेम्परेचर मीटर इन्होंने नीचे की तरफ लगाया हुआ है, यानी कि साइड की तरफ लगाया हुआ है। अब आप नीचे की साइड देखेंगे, नीचे की साइड आपको यहाँ पर दो पॉइंट दिखाई देंगे।
एक पानी इन का, एक पानी आउट का। ठंडा पानी इन कोल्ड वाले से अंदर जाएगा और जहाँ पर हॉट लिखा हुआ है वहाँ से गर्म पानी बाहर आएगा। देख सकते हैं दोनों यहाँ पर पाइप लगाने के लिए ऑप्शन दिए होते हैं। अब आप पीछे की साइड से इसका लुक देखेंगे तो आपको इस तरह का लुक दिखाई देगा। लगभग दो एक मीटर की वायर इसके साथ में लगी होती है। इसके साथ में पावर का थ्री पिन टॉप लगा होता है। इस थ्री पिन टॉप को हम पावर की जो सॉकेट होती है उसी के अंदर ही लगा पाते हैं। और दोस्तों जब इसको दीवार के ऊपर लटकाया जाता है, दो फास्टनर लगाने के लिए ऑप्शन होते हैं, तो दो फास्टनर इसके अंदर फंसाए जाते हैं, दोनों ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आपने स्टैंडिंग में लुक देख लिया है। जब हम इसे इंस्टॉल करते हैं तो इसका जो लुक आएगा तो इस तरह का सामने आपको लुक दिखाई देगा। यानी कि हम बाथरूम के अंदर जब इसे यूज करेंगे तो कम स्पेस में ऊपर की साइड कहीं पर भी आसानी से लगा सकते हैं और कम जगह में ये गीज़र लग जाएगा। ये जो इलेक्ट्रिक गीज़र है यह फाइव स्टार के अंदर है और 25 लीटर इसकी वाटर की कैपेसिटी है, यानी कि इसके अंदर हम 25 लीटर पानी स्टोर कर सकते हैं और हम इसे ऑन कर देंगे तो इसके अंदर 25 लीटर पानी गर्म हो जाएगा और जैसे ही हमें पानी की ज़रूरत होती है तो हम पानी को लेते रहेंगे। बिजली खपत की बात करते हैं तो दो किलो वाट इसकी बिजली खपत, यानी कि 2000 वाट ये बिजली लेता है। यदि हम कम टेम्परेचर पर करते हैं तो ये बिजली खपत भी कम कर देगा। और दोस्तों इसके ऊपर स्पेशल कुछ एक कंडीशन भी दी होती है कि जब आप इसे यूज़ करते हैं तो किस तरह से आप इसे यूज करेंगे। तो जब आप इस गीज़र को परचेज करते हैं तो एक बार इसकी कंडीशन आप जरूर पढ़ लें। उससे नीचे आप देखेंगे लिखा है अमेरिकन माइक्रोनिक कंपनी का नाम लिखा है। स्टोरेज वाटर हीटर है, 25 लीटर का है, मॉडल लिखा हुआ। उससे नीचे आप देखेंगे 220 वोल्ट की या 230 वोल्ट की जो हमारे घर के अंदर बिजली आती है उसके ऊपर हम इसे आसानी से चला सकते हैं। और रेटेड प्रेशर इसका आठ बार दिया हुआ है। वाटर प्रूफ ग्रेड इसकी I P x four दी हुई है। उससे नीचे आप देखेंगे सीरियल नंबर दिया हुआ है। तो दोस्तों लुक वाइज आपने यह गीज़र को देख लिया है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का और लुक वाइज भी बहुत ही बेस्ट है। अब कुछ एक जानकारी इसके बॉक्स के ऊपर भी लिखी होती है, जैसे कि मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ। वैसे मार्केट के अंदर जो गीज़र आए हुए हैं वह ग्लास लाइन सीरीज़ के या फिर स्टील टैंक के आए हुए हैं, परंतु यह वाला जो गीज़र होता है इसके अंदर एक कोटिंग होती है जिसको हम टिटेनियम की कोटिंग बोलते हैं। Titanium enamel glass lining for long life, यानी कि जो टैंक होता है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, न ही वह टैंक गलता है, न ही ख़राब होता है, न ही लीक होता है। यानी कि दोस्तों नॉर्मल गीज़र से इस गीज़र की जो लाइफ है बहुत ही ज़्यादा रहती है। बुक्स के दूसरी साइड देखते हैं, यहाँ पर लिखा हॉरिजॉन्टल स्टोरेज वाटर हीटर है, उससे नीचे कैपेसिटी है, मॉडल नंबर है और उससे नीचे आप देखेंगे इसका जो नेट वेट दिया हुआ है पंद्रह किलो का है, ग्रोस वेट इसका सत्रह किलो का है। इंस्टॉलेशन जब आप करें तो हॉरिजॉन्टल टाइप में आपको इंस्टॉलेशन करनी है। इस बॉक्स के अंदर सेफ्टी वाल और माउंटिंग जो फास्टनर होते हैं वह आते हैं। तो दोस्तों जैसे कंपनी का एड्रेस वगैरह आप देखना चाहते हो तो एड्रेस वगैरह सब कुछ इसके ऊपर लिखा हुआ है। एम आर पी इसका बारह हज़ार सात सौ नब्बे रुपये दिया हुआ है, परंतु हमने यह अमेजोन से ऑनलाइन मंगवाया है। हमने यह जो गीज़र परचेज़ किया है यह सात हज़ार आठ सौ बयासी रुपये में हमने परचेज़ किया है। इसकी जो वारंटी की बात करते हैं कंपनी के द्वारा दो साल की दी जाती है। कंपनी का टोल फ्री नंबर है, कोई भी गीज़र के अंदर दिक्कत आ जाती है तो आप टोल फ्री सर्विस भी ले सकते हैं। कंपनी की ईमेल, वेबसाइट सब कुछ इसके ऊपर बॉक्स पे लिखी हुई है।
तो दोस्तों ये थी कुछ एक जानकारी जो इसके बॉक्स के ऊपर थी। तो कुछ एक इसके फीचर्स भी लिखे हुए हैं, तो अब सभी मैं आपको फीचर्स बता देता हूँ। कई जगह पर आपने देखा होगा कि जो पानी होता है वह खारा होता है और जिसके कारण एलिमेंट पे सोरा जम जाता है, परंतु इसके ऊपर इस तरह की कोई दिक्कत एक परसेंट भी नहीं आएगी और यह जो गीजर है बिजली की सेविंग करेगा। आप जहाँ पर इस गीज़र को यूज कर रहे हैं, यह गीज़र सबसे नीचे है और जहाँ से पानी ऊपर से आना है, आठ मंजिल, दस मंजिल, पंद्रह मंजिल ऊपर से पानी प्रेशर से आना है, तो एक परसेंट भी कोई दिक्कत इस गीज़र में नहीं आती, ना ही कोई इसका टैंक फटता है, क्योंकि इसके अंदर वन पॉइंट एट एम एम की ultra thick inner steel tank है। यदि आप कोई नॉर्मल गीज़र परचेज करते हैं तो उसके अंदर जैसे कि एक घंटे तक या दो घंटे तक पानी गर्म रह पाता है, परंतु इसके अंदर जो कोटिंग की होती है वह चालीस एम एम की प्यूफ इंसुलेशन होती है। तो दोस्तों जिसके कारण इसके अंदर जो पानी है वह ज़्यादा समय तक गर्म रहता है। पानी गर्म करने वाला जो हीटिंग एलिमेंट होता है वह हाई एफिशिएंसी का होता है, जो कि प्योर कॉपर का मिलेगा आपको। टेम्परेचर रेंज इसकी तीस डिग्री से लेकर पचहत्तर डिग्री सेल्सियस तक की दी हुई है। पानी को हम कम या ज़्यादा गर्म करना चाहते हैं तो उसके लिए इसके अंदर रेगुलेटर दिया हो जो हमने आपको दिखा दिया था। इसके अंदर अठारह गुना एक सौ दस एम एम की मैग्नीशियम रोड भी लगी होती है। ये जो गीज़र है ज़्यादा पानी गर्म हो जाता है या फिर ओवर प्रेशर हो जाता है तो उसके ऊपर पूरा प्रोटेक्शन देता है। इसके अंदर थर्मोस्टेट लगा होता है और इसके अंदर बाहर की तरफ रेगुलेटर होता है। जितने पे हम इसे सेट करते हैं उतना ही जैसे ही पानी गर्म होगा तो ऑटोमेटिक या थर्मोस्टेट इस गीज़र को बंद कर देगा और जिसके कारण हमारी बिजली की पूरी सेविंग रहेगी। पूरे इंडिया के अंदर जो पानी है उसके आधार पर ही इस गीज़र को तैयार किया हुआ है, यानी कि आप इंडिया के अंदर किसी भी जगह पर आप इस गीज़र को यूज करेंगे तो आपको एक परसेंट भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ एक फीचर्स जो हमने आपको बता दिए हैं। दोस्तों हमने आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा दिया है और लुक भी आपको दिखा दिया, बहुत ही ज़बरदस्त इसका लुक है। जब हम इसे बाथरूम के अंदर लगाएंगे तो इसका जो लुक आएगा और सभी जो कंपनियों के गीज़र उससे बहुत ही अलग प्रकार का इसका लुक आपको देखने को मिलेगा। कुछ एक फीचर्स तो इसके ऐसे नए हैं जो कि आपको और किसी कंपनी के गीज़र में शायद में ना मिले। तो दोस्तों आपको गीज़र परचेज़ करना तो आप इस गीज़र को परचेज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का यह गीज़र है। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।